किरवा के पात पर उगेलन सुरुजा माला जाकी जूकी नमस्कार, स्वागत है आपका IDD मीडिया पर आज महापर्व छट का दूसरा देन है आज हम बात करते हैं खरने की क्या विशेष्था है खरना का संबन्ध है खरा शब्द से खरा का अर्थ होता है शुद्ध, अर्थात शुद्धी करन नहाय खाय के दिन जहां तन की शुद्धता का विशेश महत्तो है वहीं आंतरिक शुद्धता पर ध्यान दिया जाता है इसलिए साथी के चावल, गाय के दूद और गुड से खीर को तयार किया जाता है साथी का चावल मतलब वो चावल होते हैं जिसे साथ दिनों में तयार किया जाता है और ये काफी गुणकारी होता है, पाचक होता है इसे ग्रहन करने से गैस नहीं बनती है और इसे एकांद में ग्रहन किया जाता है इस प्रशाद को एकांध में ग्रहन करने की वज़ा यह है कि मन की शुधता बननी रहे, खाने में किसी प्रकार की वैवधान ना पड़े प्रशाद ग्रहन करते समय ध्यान केंदित रहे, उस प्रशाद पर खरना के दिन गन्य या खजूर की गुड़ बनाई जाती है उसमें किसी भी तरह के केमिकल या रसाइनिक तत्मों का विस्तमाल नहीं किया जाता है इस गुड़ को बहुत ही स्वच्चता के साथ बनाया जाता है विशेशकर जब कोलू से गन्य का रस निकाला जाता था और उससे जो गुड़ बनाई जाती थी उसको स्वच्छता के सारे पैमाने उपर खरा उतरती थी। उसे ही खरना के दिन उप्रोग किया जाता था। पहले साथी के चावल से बनाई जाती थी खीर लेकिन वर्तमान समय में यह चावल उपलब्द नहीं। इसलिए आम चावल से ही खीर बनाकर लोग वित्रण करते हैं। खीर और रोटी को मिट्टी के चुलहे पर आम की लकड़ी जलाकर प्रिशाद तयार किया जाता है। खरना में बना प्रशाद सबसे पहले व्रती पुरुष या महिला ग्रहन करते हैं। इस दिन का सबसे महत्वपूर्ण भाग है छट माता का भोग व्रतियों द्वारा इसे ग्रहन करना। और उसके बाद सभी परिवार मित्र जनों को वित्रित किया जाता है। प्रशाद को जरूरत मंदों को भी अवश्य देना चाहिए। कहा जाता है इससे छट माता अधिक प्रशन होती है। खरना के बाद अगले दिन ब्रह्म मूरत में व्रति शुरू हो जाता है। किरवा के पात पर उगेलन सुरूजा माला जाकी जूकी। एकरेलू छट बरतिया से जाकी जूकी। एकरेलू छट बरतिया से जाकी जूकी। हम तो से पूछी बरतिया ए बरतिया से केकरा लागी। एकरेलू छट बरतिया से केकरा लागी। हम रोजे स्वामी आरूना ऐसन स्वामी से उनके लागी। एकरेलू छट बरतिया से उनके लागी। केरो आके पात पारे उंगेलन सुरू जा मला जाकी जूकी। हम तो से पूछी बरतिया ए बरतिया से केकरा लागी। हम तो से पूछी बरतिया ए बरतिया से केकरा लागी। एकरेलू छट बरतिया से केकरा लागी। एकरेलू छट बरतिया से केकरा लागी। हम रोजे बेटा भी किया ऐसन बेटा से उनके लागी। हम रोजे बेटी सी मिया ऐसन बेटी से उनके लागी। आशा करती हूँ आप सबको यह बहुत पसंद आया होगा। आप अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे। आप बने रहें आईडीडी मीडिया के साथ। नमस्कार